अस्राइब लेकुम ते यार कैल चलें आप सब लोगों के मेरा नम हमाद है और आज की जो वीडियो होने वाली है वो अगेंट जैसकेश के लोन के ओपर होने वाली है इससे बहले मैं चार वीडियो स्टक्रीबन जो है वो इस ट्रॉपिक के ओपर बना चुका हूँ और लोग फिर भी पूछते हैं कि यार कितना हम जो है वो मैक्सिमम जैस वालों से जो जैसकेश का रेडी कैश लोने वो ले सकते हैं तो वो मैंने सारे कुस्टरंस जो है इससे पिछली वाली वीडियो के अंदर आंसर कर दिये थे अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे दूँगा लेकिन खेर आज की वीडियो में आपको जो है वो लाइफ थर्टीन हंट्रेट उपीस का जो है वो लोन लेकर दिखाने वाला हूँ क्या इसकी जो है वो acceptability है और किस तरह से इसकी जो है वो eligibility है क्या इसके लिए जो है वो हमें required होगा और किस तरह से हमें अपना account जो है वो यूज करके ये loan लेना है उसके अलावा जितने भी questions होते हैं वो आपको आज की वीडियो के अंदर एप के अंदर जाकर ही आपको दिखाऊंगा किस तरह से आपने जो है वो उनकी ट्रम्स और कंडिशन पढ़नी है और उदर क्या-क्य लोगों ने पूछे हुए questions और उसकी आंसर जो है वो आपको उसी के अंदर देखने को मिल जाएंगे तो वीडियो का फिजद इंट्रस्टिंग होगी आप चलते हैं फोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग के उपर और देख लेते हैं किस सरह से आपको loan लेना है वीडियो आपको फॉर शॉर्ट जो है वो पसंद आने वाली है तो इसको लाइक करके जाना शेयर कर देना दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइनल ली वो भी कर लें तो बिसमिलर राख्मानीम चलिए अपनी जो वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं चले हैं और फोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पर आपको साइड के ओपर शो हो जाएगी और साथ-साथ मैं आपको बोलखर बताता भी रहुँगा ताके आपको एजी रहे समझने में तो इधर जो है मैंने रिकॉर्डिंग स्क्राट कर दी है अब यह आपके सामने जो हो इध के पास पुराना लुक थे तो आपने किस तरह से अब्डेट करने है फिल Guinea स्टोर में सिंप्ली जाना है लोगों को पता ही हो ऐगा जैस केश यह पर लिखेंगे और यहाँ पर जैस जगह के O gepa आपका number होता है jazz cash के उपर आपने code रखा होता है वो आपने देना है मैं जैसे ही fingerprint को करता हूँ registered तो आप देख सकते हैं मेरे पास 5 rupees अभी फिलाल सिर्फ मेरे account के अंदर available पड़े हुए हैं और आपको अभी जो है वो live ही पता चलेगा जब मैं loan लोंगा 1300 rupees का तो आपको पता लग जाएगा कि मैंने किस तरह से लिया है और किस तरह से ये instant जो है वो मेरे account में add हो गए है खैर अब कुछ इस तरह से इसका look है अब आपने क्या करना है ये नीचे आपको जो है वो एक swipe वाला bar देखने को मिल रहा है यहाँ पर जो आप देख सकते हैं तो इसको मैं जो है वो जैसे ही उपर की side जो है वो swipe करूँगा तो ये मुझे किस तरह से ये सारे options जो है वो मेरे सामने कुल कर आ जाएंगे अब मैं इदर से scroll down करता हूँ ये आपने कौन से section के अंदर आ जाना है तो मैं जो है वो इसके ओपर चला जाता हूँ इसके ओपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरे पास eligibility 1300 रुपीज की है और ये मुझे कह रहे हैं कि इंटर अमाउंट इन मल्टिपल ओफ अंडरेट मतलब आप जो है इसके ओपर आपने क्लिक करना है frequently ask questions ये जो है वो इसके ओपर आपने क्लिक कर लेना है तो आपको जितने भी questions लोगों ने जादा पूछे होते हैं उनके इदर जो है उन्होंने जवाब दियो है जैसे are there any additional charges except the weekly fee मतलब जो जब हम loan ले ले लेते हैं उसके बाद जो है वो एक fee भी होती है जो हर अफ़ते जो एड होती रहती है तो आपको जो है वो फिर उस fee के साथ जो है उस loan को return करना पड़ते हैं उसके लावा ready cash loan है क्या ये क्यों देते हैं और उसके लावा अगर इनकी जो payment का होता है क्या जो है जो है जो है वो लोन लिया है इसको return कर देना अगर आप नहीं करते तो ये इन्होंने सारा बताया हुआ है और उसके लावा एक और चीज़ है कि ये वह आपने लावमी पढ़ लेना है कि अगर आप चार हफ़तों के अंदर नहीं करते इनका लोन वापिस और उसके बाद ये आपको चार हफ़ते और देते है और फिर उन चार हफ़तों के अंदर भी मतलब दो महीने के अंदर आप जो है वो इनका लोन नहीं वापिस करते तो ये इन्होंने इदर किलिरली बताय हुआ है कि आपको जो है वो स्टेट बैंक और पाकिस्तान के अंदर जो भी नंबर वगएरा है आपका नाम है सारी इन्फरमेशन दे कर ब्लैक लिस्टेड आपको कर दिया जाएगा और फिर आप कोई भी बैंकिंग सर्विस नहीं यूज़ कर पाएंगे किसी भी बैंक वगएरा से जो है वो आएंदा लोन नहीं ले पाएंगे तो ये काफी दादा लोग पूछते हैं तो ये चीज़ का अपने ख्याल रखना है कि अगर आप लोन ले रहें तो एक दो महीने के अंदर वापिस कर दें बाकी ट्रॉम्स एंड कंडिशन इदर से पड़ लीजेगा अब जो है वो लोन लेते हैं यहाँ पर चलके अब मैं अधर अमाउंट पुट करतेता हूँ थर्टीन अड्रेट और यहाँ पर करना है रिव्यू रैडी कैश के ओपर हमने क्लिक और यह मेरा जो भी अकाउंट है यह आगया और यह मुझे कहरें के पर वीक आपको जो फी पड़ेगी वो 65 रुपीज पड़ेगी यहाँ पर इन्हों ने बताया हुआ है तो पर वीक मुझे 65 रुपीज इसके ओपर एड़ ओन होते जाएंगे कंफर्म कर लिदेता हूँ कंफर्म करने के बाद मुझे फिंगर पिंट इदर लगाना पड़ेगा यह MPI यह नमबर लगाना पड़ेगा और उसके बाद यह जो है वो एकसेप्ट हो चुका है और यह थर्टीन इंडेट का मुझे जो है वो इन्हों ने यहाँ पर बता दिय जाए यहाँ पर कोई भी मैंने वीडियो वगरा स्किप नहीं की तो अब मैं जो है ओ क्या करता हूँ यहाँ पर लोग इन करके यहाँ पर फिंगर पिंट देता हूँ और अब हम देख लेते हैं कि आप देख सकते हैं थर्टीन इंडेट फाइव रूपीज मेरे पास आ करूंगा तो 65 65 प्लस करके जितने भी बनते उतने मुझे जो है वो इनको रिटन करने पड़ेंगे लेकिन खैर बाकी यही मैंने आपको समझाना था कि आपकी एलिजबिलिटी तब बढ़ती जाती है जब आप एक बार लोन लेकर 100 रुपीज का बाद में उनको रिटन करते खैर इतना ही ता आज की वीडियो के लिए उमीद करता हूं आपको पसंद आई होगी लेकिन अगर फिर भी कोई कुस्टन हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लेना और आपको अगर कोई और सेजेशन देना चैनल के रिकार्डिंग तो भी नीचे कमेंट करके बता देना तो तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा चैनल को सबस्क्राइब नी किया वागा तो काईनली वो भी करें इंस्ट्रा के अपर फॉलो ने किया वागा तो भी कर लें तर यूजर ने मारा होगा तो फिर मिलते हैं किसी अगली नग्स वीडियो में तब तक के लि अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा दूमे आद रखेगा अलहाफेज